Hello everyone, welcome back to Apni Kaksha और मैं हर्ष शर्मा आज आपको पढ़ाने वाला हूँ class 12 की पाइथन। सो लास्ट क्लास में हमने देखा था कि कैसे एक स्टैक को इंप्लीमेंट करा जाता है पाइथन के अंदर, पूरा सा कोड करा था, पुश पॉप वाले सारे फंक्शंस बनाए थे। अब हम देखते हैं कि फाइनली स्टैक का यूज़ क्या है, क्यों जिस चीज़ को हम लिस्ट से काफ़ी ईजिली कर सकते थे हमने उसको इतना कॉम्प्लिकेट करके एक स्टैक बनाया, फिर उसके अंदर लास्ट इन फर्स्ट आउट का ऑपरेशन लगा के पुश पॉप, ठीक है, ये सब क्यों करा। लिस्ट से नॉर्मली कर लेते हैं, लिस्ट के अंदर भी हम अपेंड वगैरह ईजिली कर पा रहे थे। तो स्टैक का क्या यूज़ है, सबसे पहले एक बहुत इसका बेसिक सा यूज़ देखते हैं। ये कोई ऐसा कोई खास सा यूज़ नहीं है बट है। इस वो क्या है, रिवर्सिंग अ लाइन, यानी कि अगर मेरे को एक लाइन को रिवर्स करना है तो मैं स्टैक की हेल्प से कर सकता हूँ। कैसे? फॉर एग्जांपल यहाँ पे देख लेते हैं, एक स्ट्रिंग है हमारी हेलो नाम की, मेरे को इसे रिवर्स करना है, यानी कह सकते हैं उल्टा करना है। तो पहले मैंने हेलो को एक स्टैक के अंदर पुश कर दिया। तो हेलो को स्टैक के अंदर पुश कैसे करेंगे, एलिमेंट बाय एलिमेंट। तो सबसे पहले मैंने एच को पुश करा, फिर ई को पुश करा, फिर एल को पुश करा, फिर दूसरे एल को पुश करा, लास्ट में ओ को पुश कर दिया। तो ये मेरा कुछ स्टैक इस तरह से बन गया, ठीक है। सबसे पहले एच को पुश करेंगे तो ये लास्ट में पहुंच जाएगा। जब एक बार पूरी स्ट्रिंग हमारी स्टैक के अंदर आ जाएगी तो हम इसी स्टैक में से पॉप करेंगे एलिमेंट्स को एक दूसरी स्ट्रिंग के अंदर। सो स्टैक का हमारा बेसिक कंसेप्ट क्या था कि वो लास्ट इन फर्स्ट आउट पे चलता है, यानी जो एलिमेंट इसमें लास्ट में आएगा, लास्ट में कौन आया था, ओ, वो फर्स्ट से पहले बाहर निकलेगा, वो फर्स्ट में आउट होगा। तो यहाँ पर ओ लास्ट में आया था, ये सबसे पहले बाहर निकला। तो हम पॉप कराते गए, सबसे पहले ओ बाहर आया, फिर एल बाहर आया, फिर second L, E and H। तो यहाँ पे हमारी ये स्ट्रिंग रिवर्स हो गई। किसके थ्रू करी हमने, स्टैक के थ्रू। पहले सारे पुश कराए, फिर सारे पॉप कराए। अभी ऐसा कोई स्टैक का बहुत खास यूज़ नहीं है, बस एक छोटी सी इंप्लीमेंटेशन देखी। स्टैक का मेन यूज़ अब हम देखते हैं क्या होता है। स्टैक का यूज़ होता है हमारा Polish Strings के अंदर। तो पहले ये समझ लेते हैं Polish Strings क्या है। जैसे हमारी नॉर्मल स्ट्रिंग्स होती हैं, अब यहाँ पर हम बेसिकली एक्सप्रेशंस की बात करने वाले हैं, हमारे मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस जैसे a plus b, a minus c into b, ये हमें समझ आते हैं और हम इन्हें सॉल्व भी कर सकते हैं अगर हमें वैल्यूज़ मिल जाए। और सॉल्व करने के लिए हम एक बेसिक सी चीज़ यूज़ करते हैं, वो होती है हमारी बॉडमास। बॉडमास के थ्रू हमें पता रहता है कि हमें किस ऑर्डर में इसे एग्जीक्यूट करना है। सबसे पहले ब्रैकेट ऑफ, फिर डिवाइड, मल्टीप्लाई एंड सो on. लेकिन ये चीज़ जो है वो कंप्यूटर के लिए थोड़ी सी टफ हो जाती है। कंप्यूटर के लिए ऐसे ब्रैकेट्स देख के और फिर उसको ऐसे करना थोड़ा सा टफ काम हो जाता है। तो Polish String डिस्कवर हुई थी पोलैंड के अंदर, इसलिए इनका नाम Polish String है। येन लुकास जो भी है, इन्होंने डिस्कवर करी थी Polish Strings. तो Polish String होती क्या है बेसिकली, इसमें हमारी दो होती हैं, प्रीफिक्स स्ट्रिंग और पोस्टफिक्स स्ट्रिंग, या फिर हम बोल सकते हैं प्रीफिक्स एक्सप्रेशंस और पोस्टफिक्स एक्सप्रेशंस। प्रीफिक्स एक्सप्रेशंस के अंदर क्या होता है, जो भी हमारा एक नॉर्मल एक्सप्रेशन होता है ना, जो हम यूज़ करते हैं अपनी मैथ्स के अंदर, उसी के अंदर के ऑपरेटर्स को हम पहले लगा दें। प्री नाम से पता चल रहा है ना, यानी कि अगर हम उसके पहले ऑपरेटर को लगा दें तो हमारा प्रीफिक्स बन जाता है। और पोस्टफिक्स नाम से क्या पता चल रहा है, पोस्ट में लगा दें, यानी अगर हम उसी ऑपरेटर को लास्ट में लगा दें तो हमारा पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन बन जाता है। अभी तो मैंने बहुत बेसिक आपको बताया, असलियत में ऐसे नहीं करेंगे कि लास्ट में लगा दिया, ये बस एक सिंगल लाइन में बताया। ए प्लस बी को अगर मैं प्लस ए बी लिख दूँ तो ये मेरी बन जाती है प्रीफिक्स नोटेशन या फिर प्रीफिक्स एक्सप्रेशन। और अगर मैं ए प्लस बी को ए बी प्लस लिख दूँ तो बन जाती है हमारी पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन या पोस्टफिक्स नोटेशन। तो ऐसा करने से होता क्या है, अभी तो कुछ नहीं होता, अभी तो बस ये कुछ मजाक सा रखा है। आगे देखते हैं ये वाला एक्सप्रेशन जो है a minus c into b। अब अगर इसके अंदर ब्रैकेट ना हो तो हमें पता है क्या करेंगे, पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे फिर माइनस करेंगे, हमें बॉडमास आता है, बट वो कंप्यूटर को नहीं आता। तो अगर मैं इसको प्रीफिक्स में कन्वर्ट कर दूं तो प्रीफिक्स में कन्वर्ट होकर कुछ ऐसा बनेगा। अब ये कैसे बना वो भी सीखेंगे, बट मान लो ये ऐसा बनेगा, मल्टीप्लाई माइनस ACB।
और ये चीज़ कंप्यूटर के लिए समझना ईजी होती है। अब इसमें उसको ऑर्डर पता चल जाता है कि उसको पहले मल्टीप्लाई करना है, फिर जो जो करेक्टर उठाने हैं, फिर माइनस करना है, ठीक है। उसकी भी एक पूरी टेक्निक अभी पढ़ेंगे कैसे इसको एग्जीक्यूट करता है कंप्यूटर। बट इतना समझ लो कि प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स कंप्यूटर के लिए समझना ईजी होता है, INFIX हम लोगों के लिए समझना ईजी होता है। तो हमने कंप्यूटर के लिए प्रीफिक्स और PostFix Strings बना दी और इन स्ट्रिंग्स को हम समझेंगे stacks के थ्रू। तो अब देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि एक INFIX स्ट्रिंग को प्रीफिक्स और PostFix Strings के अंदर कैसे बदला जाता है। सो INFIX to PostFix सीखने के लिए पहले उसके स्टेप्स देख लेते हैं। हमें करना क्या होगा, यहाँ पे हमारे स्टेप लिखे हुए हैं। सबसे पहले हमें ब्रैकेट्स लगाने हैं अप्रोप्रिएट पोजीशन पे, ये हमें आते हैं, ये बॉडमास की हेल्प से लगा देंगे। फिर अगर लेफ्ट ब्रैकेट आएगा तो उसको एक स्टैक में डाल देंगे, ऑपरेटर आएगा तो स्टैक में डाल देंगे, करेक्टर आएगा तो स्ट्रिंग में डाल देंगे, और अगर एक राइट ब्रैकेट आता है तो उस केस में हम पॉप करते जाएंगे जब तक कोई लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। तो ये सब स्टेप बहुत लंबे लग रहे हैं लेकिन छोटे से ही हैं। सो ये सारे स्टेप्स हमें करने हैं एक स्ट्रिंग के ऊपर, बहुत ईजी से एक बारी में याद हो जाएंगे। तो ऊपर हमने एक एग्जाम्पल देखा था, ये वाला a plus b divide c minus d। अब मैं इसको बिना ब्रैकेट के लिख लेता हूँ। अब मान लेते हैं यहाँ हमारे पास एक स्ट्रिंग है और इसको मुझे पोस्टफिक्स के अंदर कन्वर्ट करना है। तो अभी ये कैसी है, INFIX के अंदर है। सबसे पहले हमारा स्टेप्स क्या था, हमें ब्रैकेट्स लगाने हैं, तो हम इसके अंदर ब्रैकेट लगा लेते हैं बॉडमास की हेल्प से। तो सबसे पहले डिवाइड पे लगेगा, उसके बाद हमारा प्लस पे लगेगा और लास्ट वाला हमारा माइनस पे लगेगा। तो ये चीज़ हम अपनी मैथमेटिकल नॉलेज से लगा सकते हैं। तो ये मैंने लगा दिया, इसमें बस आपको बॉडमास यूज़ करना है। फिर क्या है, अब मेरे को एक स्टैक बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक स्टैक बना लेता हूँ। तो ये हमारा हो गया स्टैक और मेरे को एक स्ट्रिंग बनानी है। सो स्ट्रिंग मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ स्ट्रिंग। इस स्ट्रिंग के अंदर मैं अपनी वैल्यूज डालूंगा और वो हमारी पोस्टफिक्स स्ट्रिंग बनेगी। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर से एक एक एलिमेंट उठाएंगे, उसको चेक करेंगे, जो हमने स्टेप्स पढ़े थे उस कंडीशंस के हिसाब से उसको स्टैक में या स्ट्रिंग में डालते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने देखा था कि अगर एक लेफ्ट ब्रैकेट है तो उसको स्टैक के अंदर डालना है। तो यहाँ पर हमारा लेफ्ट ब्रैकेट आया, इसको हमने डाल दिया स्टैक के अंदर। फिर हम स्टैक सेकंड पे है, सेकंड भी हमारा लेफ्ट ब्रैकेट है, उसको भी हमने स्टैक के अंदर डाल दिया। ये हमारा ब्रैकेट है, ये सी मत समझना इसको। उसके बाद हमारा क्या है, करेक्टर आ गया ए। तो अब ए जब मैंने लिखा था जब करेक्टर आएगा तो उसको स्ट्रिंग में डाल देना है। तो यहाँ पर ए आया तो ए को मैंने डाल दिया स्ट्रिंग के अंदर। फिर हमारा प्लस आया, प्लस का है ऑपरेटर, मैंने लिखा था ऑपरेटर आएगा तो भी उसको स्टैक के अंदर डालना है। तो अभी हमारा ए प्लस तक चल चुके हैं। फिर ब्रैकेट आया, ब्रैकेट को क्या करना है, स्टैक के अंदर डालना है। फिर हमारा बी आया, बी को क्या करेंगे, बी को डाल देंगे हम स्ट्रिंग के अंदर। फिर हमारा डिवाइड आया ऑपरेटर, ऑपरेटर को क्या करना है, ऑपरेटर को डालना है स्टैक के अंदर। यहाँ पे मैंने इसको स्टैक में डाल दिया। फिर हमारा अगेन करेक्टर आया सी, सी को डाल दिया स्ट्रिंग में। अब हमारा राइट ब्रैकेट आया है। सो राइट ब्रैकेट पे क्या लिखा था, एक बार दोबारा पढ़ के आते हैं। राइट ब्रैकेट पे हमारा लिखा था कि अगर राइट ब्रैकेट आएगा तो हमें स्टैक में से पॉप करते जाना है जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। सो हम क्या करेंगे, इस स्टैक में से पॉप करते जाएंगे जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। तो सबसे पहले मेरे को डिवाइड को पॉप करना है और इसको स्ट्रिंग के अंदर डाल देना है। तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और इसको अपनी स्ट्रिंग के अंदर डाल देता हूँ। फिर मैं दोबारा पॉप करूंगा, लेकिन इस बार मेरे पास इधर लेफ्ट ब्रैकेट ही आ गया। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर रुक जाऊंगा और इसको भी यहाँ से हटा दूंगा। सो लेफ्ट ब्रैकेट हटा के मैं यहाँ रुक गया। अब मैं आगे बढ़ा, यहाँ से हम नेक्स्ट पे बढ़े, ये ब्रैकेट हो गया था, एक और राइट ब्रैकेट आया। राइट ब्रैकेट पे क्या करते हैं, जब तक पॉप करते जाते हैं जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। तो यहाँ से पहले प्लस को पॉप करके उसके अंदर डाल दिया। सो हमने यहाँ पे डाल दिया प्लस और इसको यहाँ से हटा दिया क्योंकि पॉप हो गया। फिर हमारा लेफ्ट ब्रैकेट आया तो लेफ्ट ब्रैकेट भी हटा दिया और रुक गए। अब नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा आया माइनस। माइनस क्या ऑपरेटर, ऑपरेटर पे क्या करना था, उसको स्टैक में डाल देना था। तो माइनस मैंने डाल दिया स्टैक में। फिर उसके बाद आगे बढ़े, फिर हमारा एक और last right bracket, right bracket पे क्या करना है, पॉप करते जाना है जब तक लेफ्ट ना आए। तो सबसे पहले मैंने किसको पॉप करा, माइनस को उठा के डाल दिया इसके अंदर। सो माइनस को हम यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं। फिर हमारा लेफ्ट ब्रैकेट आ गया, लेफ्ट ब्रैकेट हटा के हमें रुक जाना है, तो हम रुक गए। तो अब देखो जो हमारी स्ट्रिंग बनी है ये हमारी है पोस्टफिक्स स्ट्रिंग। सो ये था हमारा INFIX जो हमने स्टार्टिंग में लिखा था और ये हमारा पोस्टफिक्स में कन्वर्ट हो चुका है। सो ये हमने स्टैक की हेल्प से कन्वर्ट करा। बस आपको इसके अंदर ये रूल्स याद रखने हैं कि अगर लेफ्ट है तो पुश करना है, अगर ऑपरेटर है तो भी पुश करना है, करेक्टर है तो उसको स्ट्रिंग में डालना है, और राइट आएगा तो पॉप करते जाएंगे जब तक लेफ्ट ना आ जाए, और उसके बाद बस कन्वर्जन हो गई। जो हमारी ये जो स्ट्रिंग है जिसके अंदर हम डालते जा रहे हैं वही हमारी क्या होती है, पोस्टफिक्स स्ट्रिंग बन जाती है। अब एक और एग्जांपल से देख लेते हैं कैसे INFIX को पोस्टफिक्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। अब यहाँ पे हमारे ऑपरेटर प्लस माइनस नहीं, नॉट और दे रखे हैं, हमारा बुलियन में दे रखा है। तो सबसे पहले ब्रैकेट लगाते हैं। अब हमें ये पता है कि जो नॉट होता है वो एक यूनरी ऑपरेटर होता है, यानी ये सिंगल पे ही वर्क करता है। तो सबसे पहले ब्रैकेट हमें सी के ऊपर लगाना पड़ेगा। Not a पे एक लगा दिया, not be पे लगा दिया और नॉट सी पे लगा दिया। उसके बाद तो तीनों और है, तो इसमें हम किसी भी ऑर्डर में लगा देते हैं, या तो पहले दो को एक बार में ले लेते हैं या दूसरे अगले दो को ले लेते हैं। तो मैं पहले दो को एक में ले लेता हूँ और बाकी दो को एक के अंदर ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, पहला स्टेप क्या था हमारा, हमें एक स्टैक बनाना होता है। सो यहाँ पे मैं एक स्टैक बना लेता हूँ और हमें एक स्ट्रिंग बनानी होती है। सो यहाँ पे एक स्ट्रिंग बना लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे तीन ब्रैकेट आए, तो तीनों को पुश ही करना है, तो मैं तीनों को पुश कर देता हूँ एक एक करके। तो मैंने तीनों ब्रैकेट यहाँ पुश कर दिए। उसके बाद आया मेरा not. Not क्या है, ऑपरेटर। ऑपरेटर क्या करते हैं, पुश। सो not को मैंने इसके अंदर डाल दिया। उसके बाद ए आया, ए को मैंने डाल दिया स्ट्रिंग के अंदर, ए क्योंकि करेक्टर है। उसके बाद हमारा राइट ब्रैकेट आ गया। सो राइट ब्रैकेट पे हम क्या करते हैं, पॉप करते जाएंगे जब तक कोई लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। सो यहाँ से मैं नॉट को पॉप करूंगा और इस वाले लेफ्ट ब्रैकेट पे जाकर रुक जाऊंगा। सो मेरे को यहाँ से नॉट हटाना है और लेफ्ट ब्रैकेट हटाना है और नॉट को मैं डाल दूंगा इधर। उसके बाद हमारा और आया, और को क्या करेंगे, ऑपरेटर है, पुश कर दिया। उसके बाद हमारा लेफ्ट ब्रैकेट आया, लेफ्ट ब्रैकेट भी डाल दिया। Not again एक ऑपरेटर आया, उसको भी पुश कर दिया। फिर हमारा बी आया, बी को डाल देंगे स्ट्रिंग के अंदर। फिर हमारा राइट ब्रैकेट आ गया। सो यहाँ तक हम चल गए। अब ये राइट ब्रैकेट आया, अगेन पॉप करते रहेंगे जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना जाए। सो not को पॉप करना है और इस वाले लेफ्ट ब्रैकेट तक पॉप करना है। सो not को मैं डाल देता हूँ इधर और इन दोनों को मैं पॉप करा देता हूँ यहाँ से। सो ये नॉट और ये लेफ्ट ब्रैकेट यहाँ से हट जाएगा। उसके बाद एक और राइट ब्रैकेट आया, अगेन वही करना है, पॉप करना है जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना जाए। तो इसमें पता क्या होगा, ये और उठ के स्ट्रिंग में जाएगा और ये लेफ्ट ब्रैकेट हट जाएगा। सो मैं स्ट्रिंग में डाल देता हूँ इधर और। उसके बाद हमारा एक और आया, और क्या है, ऑपरेटर। ऑपरेटर को डाल दिया स्टैक के अंदर। फिर हमारा एक लेफ्ट ब्रैकेट आया, उसको भी डाल दिया स्टैक के अंदर। फिर हमारा नॉट आया, उसको भी डाल दिया स्टैक के अंदर। सी आया, सी जाएगा स्ट्रिंग के अंदर। फिर हमारे दो राइट ब्रैकेट आएंगे। तो इतना हम चल गए। अब एक राइट ब्रैकेट आया, राइट ब्रैकेट पे क्या करेंगे, pop until left bracket. So not को पॉप करा के डाल देंगे स्ट्रिंग के अंदर। सो यहाँ पे स्ट्रिंग छोटी पड़ गई यार, इसको हम कर देते हैं नॉट, और यहाँ से लेफ्ट ब्रैकेट हट जाएगा। अब जब लास्ट वाला राइट ब्रैकेट हमारा आया तो उससे क्या होगा, यहाँ पे और जाएगा हमारा स्ट्रिंग के अंदर, तो और हट गया यहाँ से, और लेफ्ट ब्रैकेट को ही पॉप कर देंगे। सो लास्ट में हमारा एक और आ गया। सो हमारी फाइनल पोस्टफिक्स स्ट्रिंग ये बन गई, ए not B not और सी नॉट और। तो इसमें पता चल रहा होगा कि हमारे ऑपरेटर जो है वो पोस्ट में आ चुके हैं, बाद में आ चुके हैं। ये हमारी इसलिए पोस्ट फिक्स स्ट्रिंग कहलाती है और ये हमारी कंप्यूटर के लिए पढ़ने ईजी होती है, ठीक है। सो एक लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं INFIX to पोस्टफिक्स के ऊपर, और ये प्रॉपर हम जैसा एग्जाम में करके आना है उस फॉर्मेट में करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम का फॉर्मेट और जो हमने ऊपर करे थे इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। तो जिस फॉर्मेट में मैं ये वाला क्वेश्चन करूंगा उस फॉर्मेट में आपको पेपर में करके आना है जब नंबर मिलेंगे। तो सबसे पहले मैं एक टेबल बना लेता हूँ फटाफट जो हमें एग्जाम में बनानी है। तो फास्ट फॉरवर्ड करते हैं एक बारी। तो सबसे पहले हमें एक ऐसी टेबल बनानी है, इसके अंदर तीन कॉलम होंगे। एक कॉलम आपका एलिमेंट स्कैन का होगा, दूसरा आपका स्टैक का और तीसरा कॉलम होगा हमारे एक्सप्रेशन का। सो एलिमेंट स्कैन के अंदर हम क्या डालेंगे, हम वो एलिमेंट डालेंगे जो हम यहाँ से एक एक करके रीड कर रहे हैं। स्टैक के अंदर हम स्टैक की स्टेटस डालेंगे और एक्सप्रेशन के अंदर जो हमारा एक्सप्रेशन स्ट्रिंग थी वो डालेंगे, ठीक है। तो सेम चीज़ करनी है बट अब एक टेबल फॉर्मेट में करनी है हमें।
तो हमारा फर्स्ट स्टेप क्या था? फर्स्ट स्टेप हमें याद है ब्रैकेट्स लगाना। तो इसमें काफ़ी ब्रैकेट्स ऑलरेडी लगे हुए हैं। अब आपको इसमें देख के कि कहाँ कहाँ ब्रैकेट नहीं है और कहाँ कहाँ आने चाहिए वो हमें लगाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ए मल्टीप्लाई और कुछ मल्टीप्लाई एच, तो इनके ऊपर तो ब्रैकेट हम लास्ट में लाएंगे। बीच वाला जो बड़ा वाला ब्रैकेट है इसके अंदर हमें ब्रैकेट छेड़ने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हमें चार एक्सप्रेशन दिख रहे हैं in total, B, C plus D, E plus F और जी, ये चारों अपने इंडिपेंडेंट है एक तरह से। तो बॉडमास के हिसाब से सबसे पहले डिवीजन होना चाहिए, तो हमारा पहला ब्रैकेट लगेगा इधर जो इन्हें डिवाइड करेगा। उसके बाद हमारा क्या होना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन, तो ये चीज़ हमारी इससे मल्टीप्लाई होनी चाहिए, तो एक ब्रैकेट हम इधर फालतू कर देते हैं और फिर लास्ट में हम प्लस कर देंगे, तो प्लस हमारा इससे एक ब्रैकेट इधर फालतू कर देते हैं। और हमारा जो मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई चाहे पहले वाला कर लो तो हम पहले वाला कर लेते हैं, उसके बाद लास्ट में ये वाला। तो इसमें ऐसे ही होता है यार, ब्रैकेट काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं, तो हम तो एक न्यू एक्सप्रेशन लिख रहे होंगे तो वहाँ कन्फ्यूजन नहीं होगी। तो ये बन गया हमारा पूरा एक्सप्रेशन। मैंने बस ब्रैकेट्स को थोड़ा ओपन करके लिख लिया ताकि कन्फ्यूजन ना हो। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन कैसे करना है। तो सबसे पहले मेरा आया एक left bracket, so left bracket को मैंने डाल दिया इधर और स्टैक के अंदर पुश करा दिया, एक्सप्रेशन हमारा खाली रहेगा। उसके बाद क्या है हमारा एक और लेफ्ट ब्रैकेट आया, उसको मैंने डाल दिया स्टैक के अंदर पुश और एक्सप्रेशन खाली है। फिर हमारा ए आया, ए क्या है हमारा करेक्टर है, करेक्टर को एक्सप्रेशन में डाल देते थे, तो मैंने इसको एक्सप्रेशन के अंदर डाल दिया। फिर हमारा मल्टीप्लाई आया, मल्टीप्लाई को कहाँ डालते थे, स्टैक में पुश करा दिया, ऑपरेटर है, ये हमारा जब भी वैसे ही है। फिर एक और लेफ्ट ब्रैकेट आया, लेफ्ट ब्रैकेट को करा दिया हमने पुश, ये अभी भी वैसे ही है। फिर हमारा एक और लेफ्ट ब्रैकेट आया, लेफ्ट ब्रैकेट को हमने करा दिया पुश, ये अभी भी वैसी है। फिर हमारा बी आया, बी को हम कहाँ डालेंगे, स्ट्रिंग के अंदर, हमारे एक्सप्रेशन के अंदर, स्टैक अभी भी वैसा ही है, स्टैक में कुछ पुश पॉप नहीं हुआ। फिर प्लस आया, प्लस कहाँ जाएगा, स्टैक के अंदर, ए बी वही रहा। फिर हमारे लेफ्ट ब्रैकेट एक और आया, तो उसको हमने पुश करा दिया स्टैक के अंदर, ए बी वैसे ही रहा। फिर एक और लेफ्ट ब्रैकेट आया, स्टैक के अंदर पुश करा दिया, ए बी वैसा ही रहा। फिर हमारा सी आया, सी को थोड़ा ऐसे बनाते हैं, तो सी क्या है, अल्फ़ाबेट, उसको हमने डाल दिया स्ट्रिंग के अंदर। फिर हमारा प्लस आया, प्लस हमारा जाएगा स्टैक के अंदर, तो उसको हमने स्टैक के अंदर पुश करा दिया, ये ए बी सी वैसे ही रहा। फिर हमारा डी आया, डी को हमने डाल दिया स्ट्रिंग के अंदर, डी हमारा करेक्टर है। फिर हमारा राइट ब्रैकेट आया, राइट ब्रैकेट पे हम क्या करते हैं, पॉप करते हैं जब तक लेफ्ट ब्रैकेट ना आ जाए। तो यहाँ से क्या क्या पॉप होंगे, ये प्लस और लेफ्ट ब्रैकेट चला जाएगा, और ये प्लस को कहाँ डाल देंगे, स्ट्रिंग के अंदर, ये लेफ्ट ब्रैकेट गायब हो जाएगा, ये राइट ब्रैकेट का तो काम ही वही है पॉप करवाना। सो ये अब हमारा स्टैक क्या बन जाएगा, ये जो पहले था बस एक लास्ट का वो प्लस चला गया और वो लास्ट वाला ब्रैकेट चला गया, और प्लस गया कहाँ, वो स्ट्रिंग के अंदर चला गया। सो ये बन गया ABCD plus. उसके बाद मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई को कहाँ डालते हैं, स्टैक के अंदर, क्योंकि ऑपरेटर है, तो इसको हमने डाल दिया स्टैक के अंदर। स्ट्रिंग हमारी वैसी रही। फिर हमारे दो लेफ्ट ब्रैकेट आ रहे हैं, इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि ये दोनों स्टैक में ही जाने हैं। फिर आया हमारा ई, ई कहाँ जाएगा एक्सप्रेशन में। उसके बाद हमारा प्लस आया, प्लस कहाँ जाएगा, स्टैक में। फिर हमारा एफ जाएगा एक्सप्रेशन में। उसके बाद हमारा राइट ब्रैकेट आया, राइट ब्रैकेट में क्या करेंगे, वही वही ऑपरेटर को पुश करके डाल देंगे एक्सप्रेशन में और एक लेफ्ट ब्रैकेट खा जाएंगे। सो राइट ब्रैकेट आते ही मैंने इस प्लस को डाल दिया उठा के तो हमारे एक्सप्रेशन में और एक लेफ्ट ब्रैकेट डाल दिया। तो ये हमारा बचेगा bracket bracket multiply bracket bracket plus bracket multiply, एक ब्रैकेट बचा और वो प्लस चला गया वहाँ और एक लेफ्ट ब्रैकेट हमने गायब कर दिया, तो प्लस को हमने डाल दिया इधर लास्ट में, ABCD plus EF plus. मैं इसको इधर ले आता हूँ ताकि हम देख पाएँ इसको। तो यहाँ तक हमारा हो चुका है। फिर आया डिवाइड, डिवाइड को हमने कहाँ डालना है, स्टैक के अंदर।
फिर हमारा जी आया, जी जाएगा एक्सप्रेशन में, करेक्टर है। अब हमारे राइट ब्रैकेट आ रहे हैं बहुत सारे, यानी पॉप पॉप होंगे। तो पहला राइट ब्रैकेट पे क्या करा हमने, bracket bracket multiply bracket bracket plus C multiply, ये पहला लेफ्ट ब्रैकेट चला गया और डिवाइड चला गया। लेफ्ट ब्रैकेट तो गायब होगा, डिवाइड हमारा चला जाएगा एक्सप्रेशन के अंदर, तो हमारा बनेगा। फिर हमारा एक और राइट ब्रैकेट आया, ये वाला, इस पर क्या होगा, सेम एक ऑपरेटर और एक ब्रैकेट हटा देंगे और वो ऑपरेटर लगा देंगे हम वहाँ पर लास्ट में। फिर हमारा एक और राइट ब्रैकेट निकल के आया, इसको मैंने डाल दिया। फिर वही चीज़, एक ऑपरेटर और एक ब्रैकेट गायब, ऑपरेटर कहाँ जाएगा, हमारा स्ट्रिंग के अंदर। एक और राइट ब्रैकेट आया, एक और राइट ब्रैकेट आया। अब यहाँ पर कोई ऑपरेटर नहीं है, तो ये उस केस में होता है जब हम गलती से कोई एक्स्ट्रा ब्रैकेट लगा दें, तो इसको जस्ट एक ब्रैकेट हटा देंगे, ऑपरेटर कोई जाएगा नहीं। फिर हमारा मल्टीप्लाई आया, मल्टीप्लाई को डालेंगे स्टैक के अंदर, बाकी सब हमारा एज it is ही रहेगा। मल्टीप्लाई के बाद हमारा आया एच, एच जाएगा हमारा एक्सप्रेशन के अंदर। So A B C D plus E F plus G divide multiply plus D multiply H, and finally हमारा एक राइट ब्रैकेट जो स्टैक को एम्प्टी कर देगा और हमारा बनेगा A B C D plus E F plus G divide multiply plus multiply H multiply. So हमारी फाइनल में जो ये हमारा एक्सप्रेशन आएगा, ये हमारा बनेगा जो हमारा पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन है, ठीक है। सो ये काफ़ी कुछ लंबा बना है, ठीक है, और ऐसा ही बनता है, पेपर में ऐसे ही करके आना होता है। बस हमें क्या है यहाँ पे एक्यूरेसी अपनी मेंटेन करके चलनी है, ब्रैकेट्स को और यहाँ पे कैसे पुश कर रहे हैं, कैसे पॉप कर रहे हैं, ये सब हमें मेंटेन करके चलना पड़ेगा। रिवाइज भी करके आना जब पेपर में करके आओगे, और जो हमारा फाइनल एक्सप्रेशन निकलेगा वो हमारा पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन होगा। सो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे हम INFIX को पोस्टफिक्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। पेपर में इस क्वेश्चन के आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है, या तो ये आता है या फिर पोस्टफिक्स इवैल्यूएशन का आता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो I hope इसके बाद आपको समझ आया होगा INFIX क्या होता है, पोस्टफिक्स क्या होता है, प्रीफिक्स क्या होता है और कैसे INFIX को पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करा जाता है। तो इतना था इस वीडियो के लिए, मिलता हूँ सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Till then, eat well, sleep well and study well.